हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Manoj and welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप filmora सॉफ्टवेयर के थ्रू अपनी वीडियोस में किसी भी पार्ट को blur कर सकते हैं। हम बहुत सारी वीडियोस बनाते हैं जिनमें हम अपनी कुछ कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन फिल करते हैं, तो हम कैसे उस, उस इन्फॉर्मेशन को हिडन रख सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखें और अपनी वीडियोस में जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन है जिसे आप हिडन रखना चाहते हैं तो कैसे उसे blur कर सकते हैं ये आप इस वीडियो में सीख जाएंगे। तो मैं आपको सबसे पहले अपने सॉफ्टवेयर पर लेके चलता हूँ। ये हमारा filmora 9 सॉफ्टवेयर है। तो अब हम अपनी जो भी हमारी वीडियो है हम उसे इंपोर्ट कर लेंगे। ये मैंने अपनी वीडियो इंपोर्ट कर ली है। हम इसे ड्रैग करके अपना टाइमलाइन में ले आएंगे। टाइमलाइन में आने के बाद मैं इसे प्ले कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने एक वीडियो बना रखा है कि जिसमें सिंपल हम अपनी कुछ इन्फॉर्मेशन फिल आउट कर रहे हैं। तो एक बार इसमें सारी चीज़ें फिल आउट हो जाने देते हैं। ये फ़ोन नंबर फिल कर रहे हैं, ठीक है। मैं इसे यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ अभी। तो अभी हमने नेम, ईमेल और फ़ोन नंबर की इन्फॉर्मेशन फिल कर दी है। तो अब हमें ये चीज़ें blur करनी है, तो कैसे कर सकते हैं? तो इसके लिए हम इफ़ेक्ट्स में जाएंगे। इफ़ेक्ट्स के बाद हम यूटिलिटी पे क्लिक करेंगे और यूटिलिटी पे क्लिक करने के बाद इस वाले इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पे इस तरह का ही चल के दिखेगा। मैं इसे एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ, ठीक है। अब हम इसे ड्रैग ड्रॉप कर लेंगे अपनी टाइमलाइन में। तो अभी आप देख रहे हैं ये इसने यहाँ पे पूरा फॉर्म blur कर दिया है। तो अब इसे एडजस्ट कैसे करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद स्क्रीन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो अभी आप देख रहे हैं कि ये हमारा जो भी एलिमेंट है वो हमारा सिलेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल मुझे अगर पूरा फॉर्म blur करना हो तो मैं इसको इंक्रीज कर दूंगा और इससे हमारा पूरा फॉर्म हमारा blur हो जाएगा, ठीक है। मैं इसे यहाँ से आपको दोबारा प्ले करके दिखाता हूँ। आप देख रहे हैं पूरा फॉर्म हमारा blur हो चुका है, ठीक है। इसके साइज़ को आप जितना चाहें इंक्रीज कर सकते हैं। बट अभी मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे, जब आपके मल्टीपल फील्ड्स होते हैं, आप उन्हें कैसे एक एक करके blur कर सकते हैं, ठीक है। तो हम जहाँ से इसमें एंट्री करना स्टार्ट करते हैं वहाँ पे चले जाते हैं, ठीक है, और अपने इस इफेक्ट को वहीं पर ड्रैग कर लेते हैं।
ये हमारा इफेक्ट है, ठीक है। मैं इसे थोड़ा सा साइज़ इसका एडजस्ट कर लेता हूँ जिससे ये हमारा सिर्फ नेम के ऊपर आ जाए, ठीक है। तो अभी मैं इसे प्ले करता हूँ थोड़ा सा बैक करके। तो अभी आप देख रहे हैं कि हमारा जो फर्स्ट नेम था वो पूरा blur हो चुका है, ठीक है। अब हम सेम लास्ट नेम के लिए करेंगे तो मैं क्या करूँगा, दोबारा इस इफेक्ट को ड्रैग ड्रॉप कर लेंगे, ठीक है, और इसके ऊपर क्लिक करेंगे, स्क्रीन के ऊपर क्लिक करेंगे। ये हमारा दूसरा वाला इफेक्ट है जिससे हम अपना लास्ट नेम के लिए यूज़ करेंगे, ठीक है। मैं इसे ड्रैग करके लास्ट नेम के ऊपर ले गया, इसे थोड़ा सा एडजस्ट कर देंगे जिससे कि ये सिर्फ इस पर्टिकुलर फील्ड के ऊपर डिस्प्ले हो, ठीक है। और एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, अब मैं इसे दोबारा से प्ले करता हूँ। फर्स्ट नेम blur हो गया, लास्ट नेम blur हो गया। अब आप देखना प्रॉब्लम कहाँ पे आती है, जैसे इसने इस वाले इफेक्ट को क्रॉस करा उसने फर्स्ट नेम विजिबल कर दिया। तो इसको कैसे मैनेज करते हैं, तो आपका जो ये इफेक्ट है इसको आप लास्ट से ड्रैग करके अपनी भी जहाँ तक भी आपको ये करना है कि मुझे यहाँ तक ये चीज़ blur ही रखनी है, वहाँ तक आप इसे खींच के स्ट्रेच कर दें, ठीक है। अब मैं इसे प्ले करता हूँ, मैं लास्ट नेम को भी लास्ट तक स्ट्रेच कर देता हूँ। अब मैं इसे थोड़ा सा बैक करके प्ले करता हूँ, एक सेकेंड, थोड़ा सा लास्ट नेम को भी मैं यहीं से स्टार्ट कर देता हूँ। अब प्ले करते हैं, फर्स्ट नेम blur हो गया, लास्ट नेम भी blur हो गया, ठीक है। और जब तक ये कंप्लीट फॉर्म हम फिल करेंगे ये दोनों blur आउट ही रहेंगे। तो ऐसे आप मल्टीपल इफेक्ट्स ले ड्रैग ड्रॉप करके आपकी जितने भी फील्ड्स हों आप उन्हें blur कर सकते हैं। तो इस तरह से ये बहुत ही सिंपल है, filmora 9 के थ्रू आप अपने फील्ड्स को blur करना हो। ये तो एक मेरे टेक्स्ट फील्ड से, अगर आपको कोई इमेज का कोई अपना फेस blur करना हो तो as same to same process है। आप इस वाले इफेक्ट को ड्रैग ड्रॉप करेंगे और उसकी प्रॉपर्टी को आप यहाँ पे जाके साइज़ को इंक्रीज डिक्रीज कर लेंगे और अपने फेस के ऊपर अप्लाई कर देंगे। उससे आपकी इमेज का जो फेस है वो blur हो जाएगा आपकी वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट करें, Share करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.